हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे उत्तर प्रदेश विशेष के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज संसाधन क्षेत्रों से। उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कोई भी एग्जाम हो, यूपीपीसीएस हो, आरओ हो, यूपीएसआई हो, UPSSSC हो या लेखपाल हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, उस एग्ज़ाम में यहाँ से कम से कम एक से दो क्वेश्चन अवश्य ही पूछे जाते हैं। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। डोलोमाइट, जो कि बारी एक जगह है सोनभद्र में। एंडुलासाइट सोनभद्र और मिर्ज़ापुर में पाया जाता है। पायरोफिलाइट जो पाया जाता है वह है झांसी, ललितपुर, महोबा और हमीरपुर। हमीरपुर में पायरोफिलाइट सबसे ज़्यादा पाया जाता है। पायरोसाइट, पायरासाइट सॉरी सोनभद्र में, एस्बेस्टस मिर्ज़ापुर झांसी में, सिलिमेनाइट सोनभद्र में पाया जाता है। डायस्पोर झांसी में, महोबा ललितपुर में, ललितपुर में सबसे ज़्यादा पाया जाता है डायस्पोर। और फिर है फेल्सपार जो कि झांसी में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश के जो खनिज बहु जिला जो घोषित किए गए हैं उनके नाम इस प्रकार है। सोनभद्र सबसे ज़्यादा जो सोनभद्र में पाया जाता है, मिर्ज़ापुर जिला में, प्रयागराज, झांसी, हमीरपुर, महोबा, जालौन और ललितपुर। अब हम वन बाय वन देख लेते हैं। स्टार्ट करते हैं हमीरपुर से। हमीरपुर में पायरोफिलाइट पाया जाता है, जिप्सम पाया जाता है, ग्रेफाइट पाया जाता है, डाइस्पेस डाइस्पोर पाया जाता है और सेलखड़ी भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हमीरपुर में ग्रेफाइट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नीचे देखेंगे वाराणसी। वाराणसी में मैग्नेल मैग्नेसाइट, जिप्सम और bauxite very very important. Sorry gypsum नहीं है यहाँ पर वाराणसी में।
नीचे देखेंगे मिर्ज़ापुर। मिर्ज़ापुर किस किस लिए प्रसिद्ध है? एंडलोसाइट के लिए, पायरासाइट के लिए, इमारती जो पत्थर होते हैं वहाँ के लिए, हीरा जंगल क्षेत्र है संगमरमर के लिए, चूना पत्थर और डोलोमाइट के लिए। अगर देखा जाए तो मिर्ज़ापुर भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ से इमारती जो पत्थर है वे पाए जाते हैं और एंडलोसाइट भी बड़ी प्रचुर मात्रा में मिलता है। उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा जो खनिज मिलता है वो सोनभद्र ज़िले में मिलता है। यहाँ पर डोलोमाइट पाया जाता है और कोयला, सिंगलोरी, चूना पत्थर, संगमरमर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सोनभद्र। फिर है प्रयागराज। प्रयागराज में कांच बालू का क्षेत्र मिलता है और पोटास लवण पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में वह जिला कौन सा है जहाँ पर कांच बालू मिलता है? तो वह है प्रयागराज। एग्जाम में बहुत से बार पूछा गया है। चंदौली किस लिए प्रसिद्ध है? चंदौली प्रसिद्ध है बॉक्साइट के लिए और कांच बालू के लिए भी और पोटास लवण के लिए भी चंदौली। फिर आता है बांदा। बांदा जो प्रसिद्ध है हीरा के लिए, हीरे के खान के लिए, डोलोमाइट के लिए, बॉक्साइट के लिए, बेस मेटल के लिए, सक फास्फेट के लिए और राख फास्फेट के लिए सॉरी, और मैग्नेसाइट के लिए। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हीरा जो उद्योग है वो बांदा में पाया जाता है, हीरा खान सॉरी। अब हम देख लेते हैं महोबा। महोबा में है सबसे ज़्यादा पायरोफिलाइट और डायस्पोर महोबा में। ललितपुर, ललितपुर में भी उत्तर प्रदेश के अंत-, अंतर्गत बड़े हिस्से बहुत ज़्यादा, मतलब सॉरी माफ़ी चाहूँगा, बहुत ज़्यादा खनिज प्रचुर, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जैसे तांबा, यूरेनियम, राख फास्फेट, सोना, प्लेटिनम और डायस्पोर और पायरोफिलाइट के रूप में ललितपुर में बहुत प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में एंडोलासाइट सबसे ज़्यादा 78% पाया जाता है, डायस्पोर 26%, सिलेमेनाइट सोलह पॉइंट थ्री ज़ीरो प्रतिशत और पायरोफिलाइट 10% उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तांबा और यूरेनियम उत्तर प्रदेश के तांबा, यूरेनियम और राख फास्फेट ललितपुर के ज़िले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। कभी कभी एग्जाम में आ, जा, आ जाता है कि यूरेनियम उत्तर प्रदेश में कहाँ पर पाया जाता है, तो वह वहाँ उसका आंसर होगा हम ललितपुर और तांबा भी या राख फास्फेट भी। सेलखड़ी और जिप्सम सिर्फ हमीरपुर और झांसी में पाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला पोर्शन, याद रखिएगा इसको। लगभग सभी पूरे हो गए हैं। आप इस वीडियो का आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको अगर आप दो से तीन बार रिवाइज करोगे तो लगभग सभी कवर हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।